So hello dear students, welcome to most affordable and trusted platform G Centric Education. आज हम लोग बात करेंगे electrical machine की। क्या electrical machine वाकई में इतना टफ है या इतना डिफिकल्ट है जितना हमें बुक्स वगैरह में इलोबरेट करके सिखाया जाता है? जी बिल्कुल नहीं। अगर इसको सही तरीके से, सही मायने में और एक गोल की तरह लिया जाए कि कौन सी पर्टिकुलर एग्जाम की क्या रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से अगर पढ़ा जाए तो electrical machine बहुत ही ज़्यादा आसान है, क्योंकि electrical machine is a most fundamental subject. अगर आपके फंडे क्लियर है, बेसिक्स क्लियर है, बेसिक्स में क्या चाहिए? नेटवर्क थ्योरी चाहिए। अगर नेटवर्क थ्योरी क्लियर है और जितना बेसिक्स अगर एक टीचर बहुत अच्छे से बता दे तो आपको ये सब्जेक्ट पढ़ने में बहुत मजा आएगा, क्योंकि ये सब्जेक्ट्स हम लोग डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा डील करते हैं और हर एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए सब्जेक्ट्स आना बहुत जरूरी है। अगर आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है और आप अगर टेक्निकल फील्ड में कुछ भी करना चाहते हैं, कोई से भी एग्जाम का, कोई सा भी एग्जाम उठा लीजिए, अगर किसी भी एग्जाम का आपको अगर प्रिपरेशन करना है तो उसमें electrical machine का वेटेज बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो इसको हम लोगों ने बहुत ही प्यारे तरीके से, क्रिएटिव तरीके से, जिसमें बहुत ज़्यादा थ्योरी के साथ साथ न्यूमेरिकल भी है, क्योंकि अल्टीमेटली किसी भी एग्जाम में न्यूमेरिकल लगाना पड़ता है, न्यूमेरिकल के लिए प्रॉपर थ्योरी चाहिए, प्रॉपर एक रोडमैप चाहिए, उसको हम लोगों ने बहुत अच्छे से डील किया है। तो चलिए इस लेक्चर के लिए मैंने आपके सामने पेश कर रहा हूं ट्रेलर, और ट्रेलर देखिए और अंत में ट्रेलर के जरूर कुछ बातें सुनिएगा, जहां पर इस ट्रेलर का फुल वर्जन आपको मैं ले जाऊंगा। आपको कि एंटरिंग और लिविंग का मतलब क्या है थोड़ी देर के लिए, तो मैं क्या बोलूंगा कि एक वाइंडिंग है थोड़ी देर के लिए, let us suppose one winding है और यहां पर डॉट कन्वेंशन है, डॉट कन्वेंशन और करंट इस तरीके से आ रहा है, तो आपको बताना है कि एंटरिंग है या लिविंग है, एंटरिंग पोलरिटी है लिविंग पोलरिटी है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि मैंने एक आपको बताया था नेटवर्क थ्योरी में कि जहां पर डॉट है वहां पर आप क्या लगा दो, दरवाजा लगा दो, डोर लगा दो, डोर घर का आपका मेन GATE है, और उसके अपोजिट में आप क्या कर दो, बैठ जाओ और बैठ करके इस डॉट की तरफ देखते जाओ। तो इसका मतलब ये क्या है हमारा जो करंट, ठीक है, तो हमारे ऑपरेशन का कन्वीनियंट तरीके से हो, इस वजह से हम लोग डॉट कन्वेंशन पढ़ते हैं। चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो यहां पर मैंने क्या कर दिया है कि एक, आ, क्योंकि एग्जाम में देखिए ऐसा प्रैक्टिकली तो हम लोग फाइंड नहीं कर सकते sense of winding, but exam में इस तरीके से नेकेड कोर के ऊपर वाइंडिंग दे रखते हैं और आपसे कई बार पूछते हैं कि बताइए यहाँ पे क्या डायरेक्शन होगा और वोल्टेजेस क्या होंगे, और इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। तो स्टार्ट करने से पहले आपको बताऊंगा एक कोर के ऊपर एक वाइंडिंग का सेंस इस तरीके से है कि फ्लक्स या ये करंट ये फ्लक्स दोनों ही ट्रू है, ठीक है। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं इस वाइंडिंग में, इस वाइंडिंग में देखेंगे कि यहां से प्लस इस तरीके से करंट के डायरेक्शन में हम लोगों ने चारों फिंगर को कर्ल किया, तो ये जो थंब दिखाया, ये थंब क्या दिखाया हमें, डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स। तो डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स अगर बना देंगे हम लोग, तो यहां से डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स बना देते हैं, तो इस तरीके से, इस तरीके से ये Direction of flux phi बन जाएगा, डायरेक्शन ऑफ फ्लक्स फाई बन जाएगा, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए कि यहां के पावर ट्रांसफर हो रहा है कि यहां सप्लाई से ये आपका वोल्टेज सोर्स है और ये हमारा लोड है, तो असल में इसको अगर थोड़ी देर के लिए भूल जाए तो यहां सोर्स से लोड तक हमारा क्या हो रहा है, पावर या एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है। और इस ट्रांसफॉर्मेशन में क्या हो रहा है, इलेक्ट्रिकल से मैग्नेटिक, मैग्नेटिक से इलेक्ट्रिकल में तब्दीली हो रही है। इसका मतलब पहली वाइंडिंग क्या करेगी आपकी, वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी लेगी और मैग्नेटिक में प्रोड्यूस कर देगी। ये वाली वाइंडिंग मैग्नेटिक में लेगी और इलेक्ट्रिकल में डिलीवर कर देगी, मतलब इन टर्म्स ऑफ इलेक्ट ऐसे जाएगा, ऐसे ऐसे और इस तरीके से वापस चले जाएगा। इसका मतलब हम लोग क्या बोल सकते हैं, करंट का डायरेक्शन उधर है तो कर्ल किया तो फ्लक्स कहां दिखा दे रहा है मुझे, इस बार फ्लक्स का डायरेक्शन मुझे डाउनवर्ड दिखाई दे रहा है। फ्लक्स का डायरेक्शन क्या हो रहा है, डाउनवर्ड हो रहा है फाई। तो अब इसमें फ्लक्स इस तरीके से फ्लो होगा कि वो इस फ्लक्स को क्या करेगा, अपोज करेगा। सो ये तो सिर्फ ट्रेलर था कि किस क्रिएटिविटी के साथ आपको ये सब्जेक्ट डील किया जा रहा है G Centrick App पर। तो अभी G Centrick App पर स्टोर सेक्शन में जाइए, उसके अंदर अपनी पर्टिकुलर ब्रांच जो कि इलेक्ट्रिकल है वो चूज करिए, डबल ई ब्रांच, अ, चूज करिए। उसके बाद electrical machine सब्जेक्ट के अंदर जाइए और जितने भी lectures हैं उनको एंजॉय करिए मोस्ट अफोर्डेबल प्राइस में, ठीक है।